नेगटिव लेजर को लेकर आज बात करेंगे ठीक है तो नेगटिव लेजर क्या होता है इसके पहले हम लोग देख चुके हैं फिरोल यहाँ पर डिस्प्ले में जा करके और फिर यहाँ पर आये थे हम एक्सेप्शन रिपोर्ट में तो यह एक्सेप्शन रिपोर्ट होती क् देख चुके हैं, तो आज हम बात करेंगे negative laser की, ठीक है तो फिर यहाँ पर click करता हूँ, और यहाँ पर देख सकते है laser without email IDs इसको हम next day देखेंगे यहाँ पर optional voucher है, cancelled voucher है, post dated voucher है post dated voucher थोड़ा ही गंटे बात बताऊंगा, शामों आपको वीडियो डालूँगा negative laser की बात करेंगे, negative stock तो पहले ही देख चुके हैं, ठीक है तो negative laser के लिए L प्रेस कर दीजे, कीबोड से यह L प्रेस कर दिया अब आपको यहाँ पर सारे negative lasers शो होंगे, अब यह negative कैसे हुए भाई, तो negative इस तरीके से हुए, कि देखिए यह जो है यहाँ पर अगर मैं आता हूँ negative lasers पर, तो यहाँ पर अभी जहाँ पर दोनों lasers आप, देखिए इसमें जो है, यह GST के laser दिखाई पड़ रहे हैं, creditor party का laser है, data party का laser है, ठीक है तो जो creditor party का laser है, यहाँ पर देखिए यह credit side में होना चाहिए, और जो data party का laser है, वो debit side में होना चाहिए, लेकिन दोनों ही में देख सकते हैं, आप देखिए, यहाँ पर यह creditor party है, और उसी, तो यह debit side में है, 144 रुपिया इनको यहाँ पर देख सकते हैं, यह extra दे दिया गया है, इसी लिए यह debit side में दिखा रहा है, ठीक है और फिर यहाँ पर आते हैं, तो यह data party है, लक्ष्मी, इनको यह debit side में दिखाना चाहिए, ठीक है, यह debit side में दिखाना चाहिए, लेकिन 1000 रुपिया extra हो गया है, तो यह credit side में यही तरीका है, यही वो जरिया है जिसके थरू हम negative laser का पता कर सकते हैं, लेकिन सबसे बेहतर तरीका exception report में जाकर के पता करने का है, और वो कुछ इसी तरीके से होता है, तो आई-Hope की बात सफ़ज में आ गई होगी कि कैसने negative laser को पता करते हैं, तो थैंक यू पूर वाचिंग इस वीडियो